कि और इसी बात का बड़ा आदμी कौन है उसके खर कोई आता ही नहीं सुबह बाई घंटी बजाती है शाम गविव अधूद्वाला बीच में पर पिता ची मेरे digital ाते हैं तो लोगों से कहते बड़े खुश होते हैं केते हैं यह आद्मी ठीक है इसके 10 आदंमी चाय पीते हैं पाँच आदमी सूते रहते हैं, ये ठीक है मैं जोशी जी से असेमा तुँ जो कह रहे हैं, कि पहले सिक्षा लाइए, सिक्षा तु लाइए लेकि अंदोस्तान की दुनिया की जितनी समस्याइ हैं, वो किसने पैदा करी हैं? आईए पहली समस्या, बेरोजगारी, किसने पैदा करी भई? सिक्षित लोगों ने क्या सिक्षित लोगों ने? सिक्षित लोगों ने, गाउं में सब के पास रोजगार था, गाउं में सब लोगों के पास कुछ ना कुछ काम था, लकड़ी वाले के पाद लकड़ी का काम था, जूते वाले के पाद जूते का काम था, लोहे वाले के पाद लोहे का काम था, सब एक दूसरे को भोजन दे रहे थे, सब एक दूसरे को अन दे रहे थे, सब का काम चलना था, आपने सुना गाओं में कोई भूका मर गया, नहीं मर कि आपको तै करना है कि बिना संसकार की कार लेनी है कि संसकार सहित कार लेनी है अधिक्तम पूरी लड़ाई बिना संसकार की कार लेने की है यही कारण है कि हमने इस जीवन को कष्ट का साधन मना दिया है दूद में यूरिया मिलाया जा रहा है जो यूरिया मिला रहा है उसको शर्म लिहाज नहीं है कि किसी की किड़नी में जाएगा तो किसी का पती, किसी का बेटा, किसी का सुआख, किसी की राकी सुनी हो जाएगी उसके खुद के गर में भी बेटी है उसके खुद के गर में भी पुत्र है वो सोच के देखे कि मेरे पुत्र को अगर ये यूरिया किड्नी फेल कर दे और मेरा बेटा मर जाए तो कैसा लगे नहीं वो सोच ही नहीं रहा उसको लगता है अजार रुपे भाल तू मिलने है थोड़ा सा यूरिया मिला दो सबजी वाला यही कर रहा है आपके साथ अफसर आपके साथ यही कर रहा है सरकारें आपके साथ यही कर रहा है नेता आपके साथ यही कर रहा है जुकि हमने इस पूरे प्रोसेस को लर्निंग का बनाया ही नहीं है हमने इस पूरे प्रोसेस को सिक्षा का बनाया है और मैं आपसे निविधन करता हूँ कि सिक्षित हो जाईए पढ़िये, खूब पढ़िये, रिसर्च करिये इंजिनेर बन जाईए, डॉक्टर बन जाईए आईस बनिये, पीसियस बनिये लेकिन लर्निंग सीखिए कोई नासा नहीं गए थे वो गाम के लोग जो गौराया को धूल में लेटते हैं बता जेते थे कि आज पच्छुआ के साथ बादल आएंगे उसने अनुभाव से यह जाना था तो इसका मतलब कुछ ग्यान ऐसे हैं जो अनुभाव से ही आते हैं मैलाएं बैटिये, मात्रिशक्ती बैटिये अब वो मा, अमा, मा पैदा हुई है मेरी पत्नी, मेरी बेटी को डाटते हुए अकसर कहते है तू बनेगी न मा तब पूछूँगी तुससे उसको लगता है खराब बात है अरे यह सही बात है, जोकि उससे पहले वो सिर्फ बेटी थी सिर्फ वो पत्नी थी, सिर्फ वो बेहन थी जिस बार पहली बार उस शिश्व ने आकर किलकारी भरी, उस दिन मा को पता चला कि माओ, मेरा बोध क्या है, मुझे जगना इसके अनुसार है, मुझे सोना इसके अनुसार है मुझे इसका सबकाम करना है उस दिन से उसका बोध पैदा हुआ तो जैसे आप ग्यान के साथ यात्रा करते हैं आपके मन में नई जिग्यासा पैदा होती है तो यकीन मानिए आप भी पैदा होते हैं साथ साथ आप भी नए तरीके से पैदा होते हैं जब आपको इचीज पढ़ते हैं अब आपको तै करना है कि आपको अधूरा पैदा होना है कि पूरा पैदा होना है आपको विकल दिव्यंगों के साथ पैदा होना है कि संपूर शुशोबिश शरीर के साथ पैदा होना है इसलिए पढ़िएगा तो ये सोचके मत पढ़िएगा कि ये पास करना है सोचके पढ़िएगा कि मुझे ये जानना है ये मेरी इच्छा है ये मैं जानना चाहता हूँ अधिकांशते हम जो पढ़ रहे हैं हम ये पढ़ रहे हैं कि ये इतना है इसको ऐसे करने से ऐसे हो जाएगा इससे जीवन आगे नहीं जाएगा गाउं में गया तो वो गाउं के प्राइमेरी स्कूल की पहली दूसरी क्लास की अंग्रेजी की किताब देखी आपने भी देखी होगी उसमें लिखा हुआ था जी फॉर जेंटलमेन तो सामने कुछ चीज़े बने रहती हैं न अम्रेला बना हुआ है ना बना रहता है सब भी फॉर बैलून तो बैलून बना हुआ है तो जी फॉर गर्लें जेंटलмен तो एक लड़की बनी हुई और जेंटलमेन के नाम पर सूaces पएने हुए एक आदमी बेठा हुआ मतला खड़ा हुआ है यानि कि जेंटलमेन है जिसने सूट पेना वो जेंटलमेन है तो गाव के उस बच्चे को ये लगता होगा कि ये जो धोती कुड़ते में मेरा बाप है ये जो खेत में जाता है गुरु ये जेंटलमेन नहीं है जेंटलमेन कौन है जेंटलमेन PWD का वो चोर के लर्ख है जो सूट में आता है रोज सुबही सुबही तो जेंटलमेन की परिवाशा क्या बनाई आपने बस्तर से बना दिया आपने बच्चे के दिमाग में आरोपित कर दिया भाव कि जेंटलमेन होना मतलब कपड़े ऐसे पहनना हमारी भी ब्रांड के टीम लोग कहते हैं कि यह क्या पहन लेते हो आप आज ही कह रहा था क्या पहन लिया मैंने का मेरी कमीज सुनेंगे कि मुझे सुनेंगे